सभी कैंडिडेट्स को मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा दोस्तों कि जब भी आप किसी एग्ज़ाम को टारगेट करते हैं कि ये एग्ज़ाम हमको क्रैक करना है, तो सबसे पहले जो ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्तों उस एग्ज़ाम के पैटर्न को समझ लीजिएगा, तभी जाके प्रिपरेशन की शुरुआत करिएगा। ज़्यादातर लोग जब एग्ज़ाम में कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में असफल होने का मूल जो कारण है दोस्तों वो है कि बिना एग्ज़ाम के पैटर्न को समझे ही वो प्रिपरेशंस में लग जाते हैं। यानी ढेर सारा किताब खरीद कर लाते हैं, कोई इंस्टीट्यूशंस ज्वाइन कर लेते हैं और बस सिर्फ पढ़ना ही उनको लगता है कि इतिहास पढ़ना, झारखंड जी के पढ़ना, मैथ रीजनिंग पढ़ना ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन हो रहा है, जो कि बहुत गलत ट्रैक में होता है दोस्तों। ठीक है, जब भी आप किसी एग्जाम को फोकस करते हैं कि ये एग्जाम हमको तैयारी करना है, तो हमेशा उस एग्जाम के पैटर्न को समझिए, ठीक है, प्रीवियस ईयर को क्वेश्चंस को देखिए, तभी जाकर तैयारी की शुरुआत करिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एसएससी में जो एमटीएस का वैकेंसी आया है उसके बारे में, यानी उस वैकेंसी से रिलेटेड सारी जानकारी आपको देंगे दोस्तों। आपका सैलरी कितना होगा, टोटल कितने पोस्ट हैं, एज लिमिट क्या होना चाहिए, साथ ही स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन यानी आपका जो परीक्षा होगा किस पैटर्न पर होगा, ठीक है, इन तमाम चीजों के बारे में जानकारी देंगे। तो दोस्तों आप में से जो भी लोग नए हमारे इस चैनल में और गवर्नमेंट जॉब से अपडेट रहना चाहते हैं दोस्तों, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक और शेयर कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी दोस्तों आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं और एक एक चीजों को देखते हैं। देखिए दोस्तों ये वैकेंसी आया है एसएससी में, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है, ये एसएससी के द्वारा निकाला है। एमटीएस कहने का मतलब है दोस्तों मल्टीटास्किंग स्टाफ, और ये जो एमटीएस की वैकेंसीज होता है दोस्तों, ये जब आपका नियुक्ति हो जाएगा तो बेसिकली जितने भी गवर्नमेंट मिनिस्ट्रियल डिपार्टमेंटल हो या फिर ऑफिस में हो, किसी भी सरकारी विभाग में जितने भी मिनिस्ट्रियल पोस्ट हो या फिर सरकारी विभाग के और भी जितने ऑफिस होते हैं वहां पर आपको एज ए मतलब नौकरी नौकरी मिलेगा। ठीक है, तो इसमें बात करें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी दोस्तों, तो आप देख सकते हैं बहुत बड़ी वैकेंसी है दोस्तों, ग्यारह हजार चार सौ नौ पदों की वैकेंसी है, जो कि बड़ा वैकेंसी ग्यारह हजार चार सौ नौ। और ये जो वैकेंसी है दोस्तों ग्रुप सी का वैकेंसी है, ठीक है, ग्रुप सी का वैकेंसी है। और इसमें जो पे लेवल देखेंगे तो उसमें दिया हुआ था नोटिफिकेशन में pay level one seventh pay commission के हिसाब से, तो आपका जो सैलरी बनेगा दोस्तों वो बनेगा सत्ताईस हजार से इकतीस हजार के बीच आपका सैलरी बनेगा। ये डिपेंड करता है दोस्तों आप किस सिटी में पोस्टेड हैं, ठीक है, जैसे एक्स वाई जेड कैटेगरीज के जो भी सिटीज होते हैं उस सिटी के हिसाब से ही आपका सैलरी होगा। ठीक है, तो ये रहा। अब देखिए ग्यारह हजार चार सौ नौ पदों की जो वैकेंसी है इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें दो पदों की वैकेंसी है, एक है एमटीएस, देख सकते हैं एमटीएस नॉन टेक्निकल पदों की वैकेंसी है जिसमें दस हजार आठ सौ अस्सी पदों की वैकेंसीज है, और दूसरा जो है वो हवलदार, ठीक है, हवलदार पदों की वैकेंसी जिसमें पांच सौ उनतीस पदों की वैकेंसी है। तो हवलदार के लिए अलग से रिक्रूटमेंट की जो प्रोसेस है दोस्तों यानी एग्जाम तो सेम होगा, बस तो उसमें पीईटी यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और साथ ही फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी पीएसटी के लिए कुछ योग्यताएं होना चाहिए शारीरिक मापदंड में, तो उन चीजों के बारे में भी बताएंगे इस वीडियो में, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोग इंग्लिश का कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं दोस्तों तो ये तीन बुक और साथ ही इनका जो वीडियो क्लासेज है यानी फ्री वीडियो क्लासेज यूट्यूब में देखकर आसानी से आप इंग्लिश के प्रिपरेशन कर सकते हैं। नंबर वन बुक जो है दोस्तों वर्ड पावर, ठीक है। इस बुक में आपको देखिए आपको क्या मिलेगा, दो हज़ार वर्ड विद डेफिनेशन के साथ, यानी हिंदी में परिभाषा के साथ आपको दो हज़ार वर्ड और साथ ही एक हज़ार एडिशनल वर्ड भी मिलेगा और सोलह टेस्ट, आठ सौ क्वेश्चंस का सोलह टेस्ट भी मिलेगा, जो कि इसमें बाइलिंगुअल है हिंदी इंग्लिश में, यानी आपको किसी भी प्रकार से समझने में कोई असुविधा नहीं होगा। दूसरा बुक है दोस्तों, आप देख सकते हैं कंप्रीहेंशन क्लोज टेस्ट नियॉन का, ठीक है। इसमें आपको मिलेगा प्रीवियस ईयर एग्जाम यानी एसएससी, सीजीएल, सीपीओ और बैंक का सारे क्वेश्चंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, जिसमें और भी मिलेगा पचपन plus cloze test with detail analysis के साथ मिलेगा, पचास plus cloze test based on grammar और दो सौ plus cloze test for practice के लिए आपको मिलेगा, जो कि बाइलिंगुअल है दोस्तों, यानी हिंदी इंग्लिश में दिया हुआ है। और तीसरा जो बुक है दोस्तों आप देख सकते हैं नियॉन का comprehension jumble P Q R S paragraph and sentence, इसमें मिलेगा आपको पाँच सौ पच्चीस plus jumble with detail analysis के साथ और साथ ही साढ़े छह सौ प्लस आपको जंबल प्रीवियस ईयर के चीजें भी मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं कंप्लीट इंग्लिश का तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ दोस्तों, आप चेकआउट कर सकते हैं। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन, यानी क्वालिफिकेशन कहने का मतलब है दोनों पोस्ट के लिए दोस्तों, एमटीएस नॉन टेक्निकल और हवलदार, जो दोनों पद है, इन दोनों पदों के लिए जो आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है यानी योग्यता क्वालिफिकेशन के बारे में, तो वो है दसवीं पास, देख सकते हैं टेंथ पास, किसी भी भारत के किसी भी बोर्ड से, स्टेट बोर्ड हो या फिर सीबीएसई बोर्ड हो या आईसीएसई बोर्ड हो, किसी भी बोर्ड से अगर आप टेंथ पास है दोस्तों तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। वो दोनों के लिए सेम योग्यता रखा गया है, यानी एमटीएस नॉन टेक्निकल के लिए भी बात करें और हवलदार, दोनों पदों के लिए सेम आपको मैट्रिक पास मांगा गया, यानी टेंथ पास होना चाहिए, ठीक है। एज लिमिट की बात करें तो देखिए एज लिमिट जो दिया गया है दोस्तों ये है आपका एज कट ऑफ डेट एक एक दो हजार तेईस, ये है आपका एज कट ऑफ डेट, यानी इस एज तक आपका जो मिनिमम उम्र होना चाहिए वो दिया है अठारह वर्ष, यानी इस डेट तक आपका मिनिमम अठारह वर्ष हो जाना चाहिए। और मैक्सिमम की बात करें तो देखिए कैटेगरी वाइज दिया है, जनरल में देखेंगे तो मैक्सिमम जो एज लिमिट है वो पच्चीस वर्ष दिया गया है, बाकी एज रिलैक्सेशन जो है दोस्तों यहाँ पे लागू है और बाकी पदों में जो भी एज रिलैक्सेशन होता है दोस्तों एज पर रूल्स वो आपको यहाँ पे मिलेगा। क्लियर है। अब बात करते हैं इसका परीक्षा शुल्क यानी एग्जाम फी क्या लगेगा। तो एग्जाम फी देख सकते हैं जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से अगर आप फॉर्म को भर रहे हैं तो वैसी स्थिति में आपको एक सौ रुपया पे करना पड़ेगा, हंड्रेड रुपीज, ठीक है। और एससी एसटी के लिए दोस्तों कोई परीक्षा शुल्क नहीं रखा गया, यानी शून्य, यहाँ पे कोई आपको एप्लीकेशन फी नहीं लगेगा, फॉर्म भर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो ये रहा सारा चीज। अब दिखाएंगे, अब बताएंगे दोस्तों कि ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से भरा जाएगा। तो इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो शुरुआत है दोस्तों वो अट्ठारह जनवरी दो हज़ार तेईस से फॉर्म भरने की शुरुआत हो चुका है।
ठीक है, जो कि चलेगा दोस्तों सत्रह फरवरी दो हज़ार तेईस तक, ठीक है, यानी अठारह जनवरी से सत्रह फरवरी के बीच आपको फॉर्म भर लेना है, ठीक है। अब बात करते हैं सी बी टी एग्जाम। देखिए दोस्तों ये एक ऐसा वैकेंसी है जिसका सी बी टी एग्जाम का डेट अनाउंस कर दिया गया है, यानी जो आपका परीक्षा लेगा इसका डेट अनाउंस है। सी बी टी कहने का मतलब है दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, यानी जो ऑनलाइन आपको कंप्यूटर में बैठ के एग्जाम देना होता है वो, ठीक है। तो इसमें जो डेट दिया है दोस्तों आप देख सकते हैं अप्रैल दो हज़ार तेईस में आपका टेंटेटिव जो डेट है सी बी टी एग्जाम का ये अनाउंस किया जा चुका है। अप्रैल में आपका परीक्षा ले लिया जाएगा। और हवलदार जो पोस्ट है दोस्तों, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं पांच सौ उनतीस पोस्ट पोस्ट जो है हवलदार का, तो इसका पी ई टी यानी फिजिकल एफिशिएंसी और साथ ही फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के बारे में भी बता देते हैं। तो देखिए यहाँ पे वॉकिंग रखा गया है, यहाँ पे दौड़ना नहीं है आपको, यहाँ पे जो रखा गया है वो वॉकिंग, आपको चलना है। देखिए कितना चलना है, अगर आप मेल कैटेगरी से हैं यानी पुरुष वर्गों के लिए सोलह सौ मीटर आपको चलना है पंद्रह मिनट में, ठीक है, देख सकते हैं। जबकि रनिंग करने में यहीं पे मांगा जाता है कि सोलह सौ मीटर आपको दौड़ना है पांच मिनट पचास सेकंड में, छह मिनट मैक्सिमम रहता है, जबकि यहाँ पे आपको पंद्रह मिनट मिल रहा है सिर्फ सोलह सौ मीटर चलने के लिए। आप जैसे चलेंगे, दौड़ के भी जा सकते हैं या फिर चल के भी जा सकते हैं, बट आपको इतने टाइम में अंदर आ जाना है, ठीक है। महिलाओं कैटेगरी के लिए देखें तो फीमेल में देखिए एक किलोमीटर रखा गया, एक किलोमीटर आपको वॉकिंग करना है, बीस मिनट टाइम दिया गया है, ठीक है। यानी नॉर्मल जिसको कहते हैं वॉकिंग, वॉकिंग करेंगे तो आप टाइमली पहुंच जाएंगे, इसमें कोई असुविधा नहीं है, दौड़ भी सकते हैं, चाहे तो जल्दी भी जा सकते हैं या फिर टाइमली पहुंचना है, बस इतना ही रखा गया है यहाँ पे। और ऊंचाई की बात करें तो मेल यानी पुरुषों के लिए जो ऊंचाई रखा गया है दोस्तों एक सौ सत्तावन पॉइंट सात देख सकते हैं, एक सौ सत्तावन पॉइंट सात सेंटीमीटर। और फीमेल में देखेंगे तो एक सौ बावन रखा गया है, ठीक है, महिलाओं के लिए। सीना की बात करें पुरुषों के लिए तो इक्यासी टू छियासी एक्सपेंशन के साथ रखा गया है, ठीक है, जो कि नॉमिनल हर किसी में हो ही जाता है इतना, ठीक है। ये रहा। अब बात करेंगे इसका स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, यानी आपका जो परीक्षा होगा वो किस पैटर्न पर आपका परीक्षा लिया जाएगा। तो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशंस की बात करें दोस्तों तो एग्जाम तो आपका सी बी टी मोड पे होगा, यानी कंप्यूटर पे होगा। क्वेश्चन जो रहेगा दोस्तों वो ऑब्जेक्टिव टाइप का रहेगा, ठीक है, यानी वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न रहेगा, एक क्वेश्चन और उसमें तीन चार ऑप्शन, चार ऑप्शंस रहेंगे, मैक्सिमम चार या पांच तक होते हैं, ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव टाइप का रहेगा। और ये परीक्षा दोस्तों आपका एक ही दिन लिया जाएगा, बशर्ते ये दो सेशन में लिया जाएगा। सेशन कहने का मतलब है दोस्तों कि मतलब एक ही टाइम लिया जाएगा, ऐसा नहीं कि आपको दो तीन घंटा गैप मिलेगा, गैप नहीं मिलेगा। यहाँ पे दो सेशन माने दो पार्ट में इसको डिवाइड किया गया है, session one and session two. आपको एक चीज बहुत ज्यादा इसमें ध्यान रखने की जरूरत है कि सेशन वन का जो एग्जाम होगा ये वाला, इसमें नो नेगेटिव मार्किंग, इसमें आपको कोई नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान नहीं है। आप आसानी से जितने हो सकते हैं अटेम्प्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका गलत भी होता है तो कोई अंक नहीं कटेगा। बट सेशन टू में दोस्तों यहाँ पे आपका नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान रखा गया है, यानी अगर यहाँ पे आप गलत करते हैं तो हर एक गलत उत्तर पर आपका एक नंबर की कटौती किया जाएगा सेशन टू में। यहाँ पे कंफ्यूजन कभी मत रहिएगा, वरना आपका फिर क्या हो जाएगा, ज्यादा क्वेश्चंस गलत हो जाएंगे तो आपका नंबर भी कट जाएंगे। इसीलिए हमेशा रिस्क लीजिएगा तो सेशन वन में ले सकते हैं, यहाँ पे कोई असुविधा नहीं है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं। बट सेशन टू को सावधानी से सॉल्व करिएगा, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग रखा गया है, ठीक है। सेशन वन की बात करें तो सेशन वन में देख सकते हैं न्यूमेरिकल एंड मैथमेटिकल एबिलिटी के क्वेश्चंस रहेगा, जिसमें आपको बीस क्वेश्चंस रहेगा दोस्तों, ठीक है, बीस क्वेश्चंस रहेगा और हर एक क्वेश्चन में जो मार्क्स मिलेगा वो तीन नंबर का, यानी three into twenty equal to sixty, total साठ मार्क्स मिलेंगे। और ये सेशन वन जो रहेगा दोस्तों ये आपका पैंतालीस मिनट्स का एग्जाम मिलेगा, टाइम पैंतालीस मिनट, ठीक है। हालांकि दोनों सेशन में चालीस पैंतालीस पैंतालीस मिनट ही मिलेगा, इसमें भी पैंतालीस मिनट मिलेगा, उसमें भी पैंतालीस मिनट ही मिलेगा। तो ये रहा आपका न्यूमेरिकल एंड मैथमेटिकल एबिलिटी। दूसरा सेगमेंट जो रहेगा सेशन वन में वो है रीजनिंग एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग। इससे भी बीस क्वेश्चंस रहेंगे, हर एक क्वेश्चन में तीन अंक मिलेंगे और टोटल अगर देखा जाए तो साठ मार्क्स के यहाँ पे भी मिलेगा, ठीक है। और ये दोनों सेशन मिला के, यानी दोनों सेगमेंट अगर देखें तो, यानी न्यूमेरिकल एंड मैथमेटिकल एबिलिटी और रीजनिंग के जो एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग जो है, ये दोनों मिला के आपको पैंतालीस मिनट का ही समय मिलेगा। और पैंतालीस मिनट में अगर देखें तो बीस बीस चालीस क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है पैंतालीस मिनट्स में, ठीक है। और सेशन टू हालांकि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, रिस्क ले सकते हैं, कहने का मतलब। सेशन टू की बात करें तो यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है और यहाँ पे भी जो आपका परीक्षा हो रहा है ये भी आपका पैंतालीस मिनट ही यहाँ पे भी आपको मिलेगा, पैंतालीस मिनट। और यहाँ पे भी देखेंगे तो पैंतालीस मिनट में आपको दोस्तों पचास क्वेश्चन सॉल्व करना है। यानी देखेंगे तो जीए जीए कहने का मतलब है जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस, जिसमें आपका जीके जीएस के क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है, और करंट अफेयर भी इंक्लूड इसी में रहेगा, ठीक है, जिसमें पच्चीस क्वेश्चंस रहेगा। हर एक क्वेश्चन में यहाँ पे भी आपको तीन अंक मिलेंगे, यानी सही करते हैं तो तो यानी पच्चीस या पचहत्तर सेवेंटी फाइव मार्क्स के फुल मार्क्स रहेगा जीए। और इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्रीहेंशन की बात करें तो यहाँ पे भी पच्चीस क्वेश्चन पूछा जाएगा, हर एक क्वेश्चन में आपको तीन अंक मिलेंगे, यानी twenty five into three is equal to seventy five marks के यहाँ पे फुल मार्क्स, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो रहेगा, बशर्ते यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान रखना है, नेगेटिव मार्किंग वाला यहीं पे है, यानी हर एक क्वेश्चन में आपको सही करते हैं तो तीन अंक मिलेंगे, बट एक क्वेश्चन अगर गलत कर देते हैं तो ऐसी स्थिति में सीधा सीधा आपका एक अंक कटौती कर लिया जाएगा। और ये भी पैंतालीस मिनट का ही रहेगा, यानी देखा जाए दोस्तों तो पैंतालीस पैंतालीस नब्बे मिनट, यानी डेढ़ घंटा का एग्जाम होगा। और डेढ़ घंटा में अगर देखा जाए तो टोटल कितने क्वेश्चंस रहेंगे, बीस क्वेश्चन यहां से, बीस क्वेश्चन यहां से, चालीस क्वेश्चन और वहां से पचास क्वेश्चन, नब्बे क्वेश्चन नब्बे मिनट एक तरह से कहा जा सकता है। यानी नब्बे मिनट में आपको नब्बे क्वेश्चन सॉल्व करना है, बट ये सेशन वन सेशन टू के पार्ट वाइज रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा आपका एमटीएस का वैकेंसी, जो कि अगर देखा जाए बहुत बड़ा वैकेंसी है, ग्यारह हजार चार सौ नौ पदों की वैकेंसी है, जिसमें आप अगर रिक्रूटमेंट हो भी जा, हो जाता है आपका, तो आप भारत सरकार के जितने भी मिनिस्ट्रियल विभाग है या फिर ऑफिशियल डिपार्टमेंट है वहां पर आपको नियुक्ति मिलेगा है। और इसमें सैलरी भी ठीक ठाक है, अच्छा खासा सैलरी है दोस्तों, यानी सत्ताईस हजार से लेकर इकतीस हजार। बाकी ये डिपेंड करता है आपका जो डी ए टी ए ये सब होगा उसके हिसाब से बढ़ेगा भी। और इसमें अगर देखा जाए तो आपका सिटीज के ऊपर भी डिपेंड करता है आपका सैलरी कि आप किस सिटी में पोस्टेड हैं उस हिसाब से। तो दोस्तों ये रहा आपका S S C M T S की वैकेंसी के बारे में बता दिए। और दोस्तों अगर इस प्रकार के और भी गवर्नमेंट जॉब से अपडेट रहना चाहते हैं और इसके सारे अगर आपको क्या पढ़ना है, कैसे तैयारी करना है, तो इसके बारे में अगर चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर लीजिएगा। Thank you.